दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए Pramod yaduvanshi को और क्लिक कीजिए नोटिफिकेशन बेल को, जिससे आप देख सके वीडियो को सबसे पहले।
IND VS SL तीसरा वन डे धोनी और विराट के नंबर एक बनने के साथ टीम इंडिया जीतना चाहेगी सीरीज। भारत और श्रीलंका के बीच रविवार को पल्लेकली स्टेडियम में पांच मैचों की सीरीज का तीसरा वन डे खेला जाएगा। विराट कोहली के नेतृत्व वाली टीम इंडिया का लक्ष्य सीरीज में 3-0 की अजय बढ़त बनाने का होगा। टीम इंडिया ने शुरुआती दो मैच जीता कर सीरीज में 2-0 की बढ़त बना रखी है। मेहमान टीम ने पहला वन डे 9 विकेट से जबकि दूसरा वन डे 3 विकेट से जीता था। भारतीय टीम में तीसरे वन डे में भी बदलाव देखने की उम्मीद कम है क्योंकि दूसरे वन डे में उसके बल्लेबाज श्रीलंका के रहस्यमयी स्पिनर अकीला धनंजय के सामने घुटने टेक बैठे थे। बता दें कि धनंजय ने उस मुकाबले में छह भारतीय बल्लेबाजों को अपना शिकार बनाया था। टीम इंडिया के बल्लेबाजों के प्रदर्शन का पता नहीं चल सका और यही वजह हो सकती है कि कप्तान कोहली एक बार फिर अपने उन्हीं 11 खिलाड़ियों पर भरोसा करके मैदान संभाले। ऐसे में कुलदीप यादव और मनीष पांडे का इंतजार आगे बढ़ सकता है। टीम इंडिया के लिए चिंता का विषय उसका मध्य क्रम है, जो दूसरे वन डे में साफ दिखा। मेजबान टीम के रहस्यमयी स्पिनर धनंजय की गेंद को भारतीय बल्लेबाज समझ ही नहीं पाए और एक के बाद एक बल्लेबाज पवेलियन लौटता गया। टीम इंडिया के ओपनर्स अच्छे फॉर्म में है और कप्तान कोहली को एक बार उनसे दमदार शुरुआत की उम्मीद होगी। मध्य क्रम के बल्लेबाज भी तीसरे वन डे में अपनी उपयोगिता साबित करने के लिए एडी चोटी का दांव लगाते नजर आएंगे। टीम इंडिया के लिए राहत की बात यह है कि धोनी अपनी लय में नजर आए और उन्होंने भुवनेश्वर कुमार के साथ टीम इंडिया को दूसरे वन डे में हारी हुई बाजी जीताई। भारतीय टीम का गेंदबाजी विभाग अच्छा प्रदर्शन कर रहा है और कप्तान कोहली व टीम प्रबंधन को एक बार फिर उनसे अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद रहेगी। बहरहाल धोनी और कोहली के पास नंबर एक बनने का शानदार मौका है। धोनी ने अब तक वन डे में निन्यानवे स्टंपिंग की है और उन्हें वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम करने के लिए सिर्फ एक स्टंपिंग की जरूरत है। उम्मीद की जा रही है कि तीसरे वन डे में धोनी इस विशेष उपलब्धि को अपने नाम कर लेंगे। वहीं विराट के पास साल 2017 में वन डे प्रारूप में सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में नंबर एक बनने का शानदार मौका है। कोहली बयालीस रन बनाने के साथ ही इस उपलब्धि को अपने नाम कर लेंगे। श्रीलंका की टीम के लिए ये मैच करो या मरो की स्थिति का है।
मेजबान टीम इस समय मुसीबतों से घिरी हुई है। उसके 2019 वर्ल्ड कप में सीधे क्वालिफाई करने पर भी संकट के बादल मंडरा रहे हैं। लंका को सीधे क्वालिफाई करने के लिए भारत के खिलाफ दो मैच जीतना जरूरी है। इसके अलावा उसके कप्तान उपुल थरंगा पर दो वन डे का बैन लगा है, जिसके बाद से श्रीलंका टीम कप्तान की तलाश में है। उम्मीद की जा रही है कि दिनेश चंडीमल तीसरे वन डे में टीम की अगुवाई करते दिखेंगे। श्रीलंका के तेज गेंदबाज लसित मलिंगा तीसरे मैच में अपने वन डे करियर के 300 विकेट पूरे करने की कोशिश करेंगे। श्रीलंका को मिलिंडा सिरिवर्धना और अकीला धनंजय के रूप में दो बेहतर युवा खिलाड़ी मिले हैं और उसे उम्मीद होगी कि तीसरे वन डे में टीम जीत की पटरी पर लौटे।
The lonely loner seems to free his mind at night. At, at, at day and night. Day and night. Day and night. Day and night.